आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाउ तो इस Question हम से भोला है कि Magnetic Field for a given length of wire carrying current for a single turn circular coil at center is B ठीक है, then its value for two turns अब हम turns 2 कर दे रहे हैं for the same wire when the same current pass through it will be worked ठीक है, तो हमें बता कि हमारी Magnetic Field at center क्या होती है B is equals to Mu naught N I upon 2R, ठीक है, तो हम क्या कर रहे हैं कि इसके जो number of turns है आना हम वो हम double कर दे रहे हैं ठीक, तो अगर इसके number of turns जैसे हमारा जो एक wire था हाना इसके length हमारी L है तो पहले एक L length की, तो एक circle बना रहा था पहले right हमारा, इस circle की circumference हो हमारी क्या होगी, L हाना तो यह हमारी circle की radius है R होगी, तो R is equals to sorry, L is equals to 2πR, ठीक है, अब हम इसी wire के 2 turns कर दे रहे right, तो basically इसकी जो circumference होगी हाना, वो L और L के, L by 2, L by 2 के हमारे 2 loops होगई है right, L by 2, L by 2 के हमारे 2 loops होगई, तो आप क्या हो जागे, जो नए वार circle बनेगा, उसकी radius की हो जाएगी, हाना, L by 2 is equals to 2πR, हाना, मालब इसकी जो नई radius होगी, जो नई वाली radius होगी, जो नई वाली radius होगी, तो यह हमारी कित्या जाती है, यह हमारी L upon 2πR आ जाएगी, हाना, L upon 4πR, तो मारी जो R dash है, जो नई radius होगी, that will be half of old 1, हाना, तो हम basically क्या कर रहे है, कि इसकी number of terms double कर रहे है, हाना, और number of terms, N की value हम double कर रहे है, और R की value हम half कर रहे है, तो हमारी magnetic field क्या हो जाएगी, फिर, यह half उपर चला जाएगा, तो हमारी जो magnetic field है, वो 4 times हो जाएगी, ठीक है, मतलब यह 2 आ, और नीचे वाले denominator half आ, तो जो magnetic field है, वो हमारी 4 times हो जाएगी, तो B dash will be 4B, ठीक है?